प्यारे बच्चों, इस क्लास में हम लोग देखेंगे वार्षिक परीक्षा प्रश्न पत्र कक्षा 8 विषय सामाजिक विज्ञान। इसमें आपको समय आपका रहेगा ढाई घंटा और पूर्णांक आपका जो है सौ नंबर का रहेगा। यहाँ पर आपको नाम भरना है और यहाँ पर अपना रोल नंबर और फिर चलना है प्रश्न पत्र पर। तो प्रश्न पत्र आपका कहता है कि सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं, तो सभी प्रश्न आपको अनिवार्य रूप से करना है और सीक्वेंस से करना है, एक से लेकर अंत तक जाना है। तो पहला नंबर क्वेश्चन आपका दिया गया है कि निम्नलिखित प्रश्नों में सही विकल्प चुनकर लिखिए, यानी पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं जो बहुविकल्पीय हैं और सही ऑप्शन अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। फर्स्ट क्वेश्चन आपका देगा, प्लासी के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया था। अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करने वाला कौन सा व्यक्ति था? पहला है क्लाइव ने, दूसरा है कार्टिभर ने, कैप्टन लाली ने या हेक्टर मुनरो ने। तो इसमें जो राइट आंसर आपका हो जाता है लॉर्ड क्लाइव। लॉर्ड क्लाइव ने जो है प्लासी के मैदान में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया था। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, रेगुलेटिंग एक्ट बनाया गया था तो किसके समय में बना था, बनाया गया था ये नहीं पूछा जा रहा है कि कब बनाया गया था, ये आपसे पूछा जा रहा है। ए ऑप्शन है सत्रह सौ तिहत्तर, बी है सत्रह सौ चौरासी, सी है अठारह सौ सत्तावन और डी ऑप्शन है सत्रह सौ सत्तर। तो इसका जो राइट आंसर होगा सत्रह सौ तिहत्तर। समय था वारेन हेस्टिंग्स का, है ना। वारेन हेस्टिंग्स के समय पर रेगुलेटिंग एक्ट आया था और सत्रह सौ तिहत्तर का वो समय था। तीसरा क्वेश्चन है, दो या दो से अधिक देशों के बीच के व्यापार को दर्शाता है। ए ऑप्शन है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, बी है अंतर्राज्यीय व्यापार, सी है बाहरी व्यापार और डी है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। अच्छा, इसमें ए ऑप्शन में था आंतरिक व्यापार, है ना। आंतरिक मतलब जो केवल और केवल देश, किसी देश के अंदर होता है तो वो आंतरिक व्यापार कहलाता है। तो दो या दो से अधिक देशों के बीच में जो व्यापार होगा तो वो आपका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाएगा। तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। क्वेश्चन नंबर चार दिया गया, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन कब किया गया था? तो चौथा नंबर क्वेश्चन के लिए ऑप्शन आपके सामने है। ए ऑप्शन है 2005, बी है 2006, सी 2007 और डी है 2008। तो इसका जो राइट आंसर होगा ए 2005, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन किया गया था 2005 में। चौथा है दक्षेस यानी सार्क की स्थापना कहाँ पर हुई थी, स्थापना कब हुई थी ये बताना है। अठारह सौ पचासी, अठारह सौ उन्नीस सौ पचासी और उन्नीस सौ नब्बे और उन्नीस सौ अस्सी। तो कब की गई थी दक्षेस की स्थापना? तो इसमें जो राइट आंसर आपका होगा उन्नीस सौ पचासी। उन्नीस सौ पचासी में दक्षेस की स्थापना की गई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर है ये सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। कमेंट बॉक्स में सब लोगों को लिखना है कि दक्षेस का मुख्यालय कहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर दो है, सही और गलत विकल्प को चुनना है और उसके सामने जो सही है तो सही और गलत है तो गलत आपको लिख देना है। देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सेकंड का फर्स्ट है, वंदे मातरम गीत के रचयिता लाला लाजपत राय हैं, गलत है। वंदे मातरम गीत आपका किसने लिखा है? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। दूसरा है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 में हुआ था, तो ये आपका राइट आंसर है। और स्टीफन हॉकिंस एक प्रसिद्ध सितार वादक थे, तो ये भी आपका गलत है। क्यों? क्योंकि जो स्टीफन हॉकिंस थे वो एक विकलांग व्यक्ति थे और एक महान वैज्ञानिक हुए हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना है। ये क्वेश्चन आपका यहाँ से स्टेटमेंट जो है गलत है। चौथा स्टेटमेंट दिया गया है कि मैदानों पर रेल व सड़क मार्ग बनाना सस्ता व सरल होता है, तो ये राइट आंसर है, यहाँ पर सही है। <clears throat> सॉरी। पांचवा क्वेश्चन दिया गया है, औद्योगिक नगरों एवं महानगरों में अधिक जनसंख्या रहती है, तो ये आपका यहाँ से क्या है क्वेश्चन गलत है। क्या है? गलत है, क्योंकि औद्योगिक नगरों, अच्छा सॉरी सॉरी, औद्योगिक नगरों एवं महानगरों में अधिक जनसंख्या निवास करती है, सही है, <clears throat> क्योंकि जहाँ पर औद्योगिक क्षेत्र होता है वहाँ पर लोग ज़्यादा निवास करते हैं। तो क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर आपका पांचवा दिया गया है, औद्योगिक नगरों एवं महानगरों में अधिक जनसंख्या निवास करती है। नेक्स्ट पाँच नंबर आपका दिया गया है, औद्योगिक नगरों एवं महानगरों में अधिक जनसंख्या निवास करती है, तो यह आपका सही हो जाता है, है ना। जहाँ पर उद्योग धंधे ज़्यादा होते हैं तो वहाँ पर लोग ज़्यादा निवास करते हैं, क्योंकि वहाँ पर क्या है, उनको मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति आसानी से हो जाती है, इसलिए वहाँ पर लोग जो है ज़्यादा रहना पसंद करते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, तो इसमें आपको खाली स्थान की जगह पर उचित शब्दों का प्रयोग करके रिक्त स्थान भरना है। इसके लिए आपको दस नंबर मिलेंगे। फर्स्ट है चीन। विश्व में चीन के बाद सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो भारत है। यहाँ पर आपको भारत भर देना है, क्योंकि सेकंड नंबर पर भारत आता है जनसंख्या की दृष्टि से। और दूसरा क्वेश्चन दिया गया है कि सीमेंट के लिए कच्चा माल है, तो सीमेंट के लिए क्या कच्चा माल होता है? चूना पत्थर होता है। तो यहाँ पर आप जो है क्या भरना है? चूना पत्थर। चूना पत्थर यहाँ से भर देंगे। तीसरा है संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना जो है 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी, ये आपको लिख देना यहाँ पर। द्वितीय विश्व युद्ध के जो है बाद इसकी स्थापना हुई थी। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो राजा राम मोहन राय। नाम सुना होगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, कई बार कंपटीशन एग्जाम में भी पूछा जाता है। तो ये क्वेश्चन जो हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इनको याद रखना।
संयुक्त ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो राजा राम राम मोहन राय ने। पांचवा क्वेश्चन है, इंडियन काउंसिल एक्ट कब पास किया गया था? तो अठारह सौ इकसठ में। कब? अठारह सौ इकसठ में जो है इंडियन काउंसिल एक्ट आया था। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के बाद जो है ये आपका एक्ट आया था, पास हुआ था, तो ये आपको ध्यान में रखना है। चौथा क्वेश्चन है मिलान कीजिए, इसमें आपको मिलान करना है। रेगुलेटिंग एक्ट, रेगुलेटिंग एक्ट देखो आपको ऑप्शन में भी दिया गया है और यहाँ पर भी दे दिया, तो सत्रह सौ तिहत्तर में यहाँ पर लगा देंगे। लॉर्ड बैटिंग, लॉर्ड बैटिंग ने क्या किया था? सती प्रथा का अंत किया था। अग्निशामक यंत्र, इसमें जो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग होता है। नोएडा आपका कहाँ है? गौतम बुद्ध नगर में है। और तेल शोधन कारखाना ये आपका मथुरा में लगा हुआ है। तो इस प्रकार से आपको मिलान कर देना है। पाँचवा नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि सभी खंडों के उत्तर दीजिए। इसमें आपको जो है पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं, इनके आंसर देना है और ये पंद्रह नंबर के हैं, यानी तीन तीन नंबर का एक क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है कि अनुकूल जनसंख्या किसे कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश में सिंचाई के प्रमुख साधन कौन कौन से हैं, तो ये लिख देना है। नागरिक सुरक्षा संगठन का उद्देश्य क्या था? गांधी जी ने सत्याग्रह आंदोलन किस सन में शुरू किया था? बक्सर के युद्ध का महत्व लिखिए। तो ये सब क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और आने के ज़्यादातर चांसेस होते हैं, तो इन क्वेश्चंस को आप पढ़ के जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न हमने रखे हैं। और क्वेश्चन नंबर छः आपका दिया गया है, सभी खंडों के उत्तर दीजिए। पांच क्वेश्चन है, बीस नंबर के हैं, यानी पाँच नंबर, पाँच नंबर का एक क्वेश्चन है। मैकाले भारतीयों को अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा क्यों देना चाहता था? नवजागरण से आप क्या समझते हो? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना क्यों हुई थी? अब वहाँ ऊपर आपको दिया गया संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी और यहाँ पर क्यों, मतलब कारण क्या था, ये बताना है। भारत में जनसंख्या वृद्धि के कौन-कौन से कारण हैं? व्यापार से आप क्या समझते हो? तो ये सब आपको जो है लिख देना है इसमें। और क्वेश्चन नंबर सात आपका दिया गया है कि सभी खंडों के उत्तर दीजिए, यानी जितने भी क्वेश्चन आपके देखो पांच क्वेश्चन दिए गए हैं, पांचों क्वेश्चन के आंसर देना है और इसके लिए आपको पच्चीस अंक मिलेंगे। फर्स्ट आपका दिया अठारह सौ सत्तावन क्रांति की प्रमुख घटनाओं के बारे में लिखिए। तो इसमें कई घटनाएं जो है अलग-अलग शहरों में अलग-अलग समय पर हुई थी, तो उन घटनाओं के बारे में जो है आपको लिखना है। जैसे कि मेरठ में आपका जो है घटना एक हो रही थी, कुछ दिन के बाद जो है लखनऊ में आपकी हजरत महल के नेतृत्व में हुई थी, वही इलाहाबाद में और बहराइच में, है ना। तो अलग-अलग प्रकार से घटनाएं हो रही थी अलग समय पर, तो उनमें से कम से कुछ घटनाओं को आपको लिखना है। स्वतंत्र भारत की तत्कालीन समस्याओं का वर्णन करते हुए उनके उपायों का पर प्रकाश डालिए। तो स्वतंत्र भारत के समय कई कठिनाइयाँ थीं, संविधान बनाने की कठिनाई थी, समस्या थी। दूसरी जो बंटवारे के समय कुछ समस्याएं थीं, तो उन समस्याओं पर प्रकाश डालना है और साथ ही उनके क्या उपाय हैं ये आपको लिखना है और यहाँ से आपको पाँच नंबर मिलेंगे।
फिर आपको देखो क्वेश्चन आपका दिया गया है कि कोयले, कोयला हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी है, स्पष्ट कीजिए। और आपदा प्रबंधन के कौन कौन से तत्व हैं, चकबंदी किसे कहते हैं, चकबंदी से होने वाले लाभ लिखिए। तो ये पांचों क्वेश्चन आपको कर देना है, यहाँ से आपको पाँच पाँच नंबर जो है मिलेंगे। तो ये आपका सामाजिक का पेपर रहा और कैसा लगा पेपर और कितने क्वेश्चंस आप इसमें से कर पाएंगे तो ये आप जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किए और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और वीडियो को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक भी कर दें। अगर आप इस प्रश्न पत्र का पूरा हल चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, तो हम इसका पूरा हल भी करवा देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।